Welcome back everyone, welcome to civil services study. आज है तीस जून 2020 और लगाते हैं UPSC Civil Services Prelims के लिए टेस्ट नंबर 418, एक चार सौ अट्ठारहवां टेस्ट है। फोकस करेंगे करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर Prelims के। दो से चार सेकंड का टाइम मिलेगा प्रश्न को सोचने के बाद। एक लाइक करिएगा अगर टेस्ट पसंद आता है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर वन है आपके सामने। हाल ही में विश्व बैंक ने स्टार्स परियोजना को मंजूरी दी है। कौन सी परियोजना? स्टार्स परियोजना। यह परियोजना निम्नलिखित में से किन या किस राज्यों में संचालित होगी भारत के? देखिए 500 मिलियन डॉलर की परियोजना है स्टार्स परियोजना। इसमें भारत के छः राज्य लाभान्वित होंगे, हिमाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तो सारे के सारे हैं ये। इसके अलावा उड़ीसा है और है राजस्थान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो देखिए हाल ही में विश्व बैंक के निदेशक मंडल ने भारत के छः राज्यों हिमाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान के सरकारी स्कूलों की शिक्षा पद्धति में सुधार लाने के लिए 500 मिलियन डॉलर की स्टार्स परियोजना, जिसका पूर्ण रूप है strengthening teaching learning and result for state programme नामक परियोजना को मंजूरी दी है। इस परियोजना को देश में समग्र शिक्षा अभियान के माध्यम से लागू किया जाएगा और विश्व बैंक कहता है कि स्टार्स परियोजना स्कूलों में मूल्यांकन प्रणाली को बेहतर बनाने और स्कूलों के शासन तथा विकेंद्रीकृत प्रबंधन को मजबूत करने में मदद करेगी। स्कूलों के शासन और विकेंद्रीकृत प्रबंधन छः राज्यों कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, केरल और हिमाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। इसे रामसर कन्वेंशन के तहत आर्द्र भूमि के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसे किसे? इन चारों में से किसी एक की बात हो रही है। यह केरल के त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट में स्थित वेटलैंड है, आर्द्र भूमि है। इस क्षेत्र में चावल का अच्छा उत्पादन होता है। यहाँ अनेक प्रकार की आक्रामक प्रजातियाँ पाई जाती हैं। किसकी बात हो रही है? केरल। तो अपना काम थोड़ा आसान बनाइए। पहले अगर थोड़ा बहुत अपने जीएस पढ़ी होगी तो आपको पता होना चाहिए केरल में कौन कौन सी आर्द्र भूमि है, कौन कौन सी वहाँ पर झीलें हैं। तो सोमरी तो है नहीं, वो तो जम्मू कश्मीर में है। कहाँ पर है? तो जे एंड के में एलिमिनेट करो इसको। हिब्बल कर्नाटक में, हिब्बल कर्नाटक में ये भी नहीं होगा। अष्टमुडी और बेम्बनाद कोले ये दोनों की दोनों केरल में है, लेकिन यहाँ पर जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बेम्बनाद कोले, डी एलिमिनेट हो जाएगा। तो देखिए बेम्बनाद कोले आर्द्रभूमि जो है कोले वेटलैंड यानी केरल के त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। यह आर्द्रभूमि प्राकृतिक जल निकासी प्रणाली के रूप में कार्य करती है और इस क्षेत्र में चावल का अच्छा उत्पादन होता है। इसे रामसर कन्वेंशन के तहत आर्द्रभूमि यानी वेटलैंड के रूप में मान्यता प्राप्त है और यहाँ अनेक प्रकार की आक्रामक प्रजातियाँ, इन्वेसिव स्पीसीज जो हैं वो पाई जाती हैं।
करता है, करती है, एक ही बात है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कभी कभी समाचारों में रहने वाले नाम है, वो नाम कौन कौन से हैं? Cash, Ethereum, Ethereum, cash, Ethereum, Monero आदि संबंधित हैं। किससे संबंधित है ये? कैश, एथेरियम, मोनेरा एक प्रकार की आभासी मुद्रा से, पृथ्वी के काल निर्धारण से, आक्रामक विदेशी वनस्पतियां पादप से, विदेशज वनस्पति पादप से, या धान की फसल को प्रभावित करने वाले रोगजनक क्या हैं ये? कैश, एथेरियम एवं मोनेरा। कैश कौन सा रुपए वाला? एक नाम सुना होगा आपने, मोनेरा, प्रोटेस्टा, ये सब वो नहीं है, यहाँ उत्तर कुछ और है। एक प्रकार की आभासी मुद्रा है तीनों के तीनों, क्योंकि हम तीनों को रिलेट करना है ना, केवल एक को तो कर नहीं सकते। तो कैश, एथेरियम और मोनेरा एक प्रकार की आभासी मुद्राएं हैं, जैसे है क्या? क्रिप्टो करेंसी। तो cash comma Ethereum comma crypto currency comma Monero, ये क्या है? ये है क्या? ये हैं आभासी मुद्राएं। तो देखिए, क्रिप्टो करेंसी एक प्रकार की डिजिटल मुद्रा है जिसमें लेन देन संबंधी सभी जानकारियों को कूटबद्ध यानी एनक्रिप्ट तरीके से विकेंद्रीकृत डेटाबेस में सुरक्षित रखा जाता है। Ethereum, Monero, Ethereum, Monero, cash और बिटकॉइन आदि जो है वो प्रमुख आभासी मुद्राएं हैं। क्या है ये? क्रिप्टो करेंसी है। क्रिप्टो करेंसी बोला, कॉमा बिटकॉइंस बोलना चाहिए था ना, कॉमा बिटकॉइंस। तो cash, Ethereum, Monero, comma bitcoins जो है एक तरह से क्रिप्टो करेंसी है, यानी आभासी मुद्राएं हैं। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। मोनेरो, कैश, बिटकॉइन और एथेरियम। मोनेरो है ये, मोनेरा नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रहा एंथ्रोपॉज। एंथ्रोपॉज क्या है? एंथ्रोपॉज प्रायद्वीपीय भारत में खोजा गया मानव का कोई कंकाल है क्या? अंटार्कटिका एक अंटार्कटिक वन्य प्रजाति है, या फिर वेस्टर्न घाट पर खोजी गई संकटग्रस्त तितली की प्रजाति है, या फिर कोविड नाइन्टीन से प्रेरित लॉकडाउन अवधि है, क्या है? देखिए दो वर्ड यहाँ पर मिल रहे हैं, पॉज, ये वो वाला पॉज है, ये वाला पॉज, और ये क्या होता है? ये प्ले का साइन होता है ना, तो बस ये समझ लीजिए इसको, ये यही वाला पॉज है। और एंथ्रो, एंथ्रोपोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? मानव के क्रियाकलाप का। तो बस मानव को पॉज करना है ये, तो संबंधित किससे है ये? कोविड नाइन्टीन से प्रेरित लॉकडाउन अवधि, डी है इसका आंसर।
तो देखिए, एंथ्रोपॉज लॉकडाउन अवधि का उल्लेख करने के लिए एक शब्द है जिसको किसने गढ़ा है? यूनाइटेड किंगडम के शोधकर्ताओं ने। यह दो शब्दों से मिलकर बना है, एंथ्रोपो, एंथ्रोपो अर्थात मनुष्य से संबंधित, और पॉज, पॉज का मतलब है ठहराव से मिलकर बना है ये। ये कोविड नाइन्टीन से प्रेरित लॉकडाउन अवधि के लिए अधिक सटीक शब्द है जिसे ग्रेट पॉज, ग्रेट पॉज के रूप में संदर्भित किया जा रहा है। यह विशेष रूप से आधुनिक मानव गतिविधि के लिए वैश्विक ठहराव यानी विशेष रूप से यात्रा को लेकर को संदर्भित करता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य प्रशासन को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सी I S F की तर्ज पर राज्य में उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल, ध्यान से सुनिएगा, उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल के गठन के निर्देश दिए हैं। यह उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल U P triple S F निम्नलिखित में से किसकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए गठित किया जाएगा? अदालतों और बैंकों, मेट्रो रेल और हवाई अड्डों, औद्योगिक प्रतिष्ठान और उपर्युक्त सभी। आपने देखा होगा अधिकतर जो कोर्ट होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं या हाई कोर्ट होते हैं, उनमें सिक्योरिटी तो होती है। मान लीजिए गेट पर दो पुलिस वाले खड़े हुए हैं, अंदर एक एक कांस्टेबल बैठा रहता है हर कोर्ट के सामने, ऐसा हाई कोर्ट में होता है, लेकिन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या जिला सत्र न्यायालय में कोई सिक्योरिटी नहीं होती। तो देखिए उसके लिए इनिशिएटिव है ये। जैसे अदालत हो गई, बैंक में तो चलो एक ही होता है, वहाँ पर बाहर बैठा रहता है वो, और मेट्रो रेल दिल्ली में तो है लेकिन उत्तर प्रदेश में नहीं है। हवाई अड्डे यहाँ तो है लेकिन और मजबूत होगा। औद्योगिक प्रतिष्ठान में तो ये सारे के सारे हैं, फ़िलहाल डी है इसका उत्तर। इन सभी की सुरक्षा के लिए, सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जो है गठित करेगी उत्तर प्रदेश की सरकार उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल। डी है इसका आंसर। तो देखिए हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में हवाई अड्डों, कॉमा मेट्रो रेल, अदालतों, औद्योगिक प्रतिष्ठानों, बैंकों और अन्य संगठनों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक समर्पित सुरक्षा बल बनाने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य प्रशासन को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ की तर्ज पर राज्य में उत्तर प्रदेश सुरक्षा बल, उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल, Uttar Pradesh special security force U F triple F U P triple S F के गठन के निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल का गठन व्यावसायिक दक्षता के साथ राज्य के औद्योगिक संस्था औद्योगिक संस्थानों में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए किया जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। ड्रैगन फ्लाई के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ये है ड्रैगन फ्लाई। देखिए एक ड्रैगन फ्लाई जो है ना वो कीट वर्ग से संबंधित है। ये पारिस्थितिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जैव संकेतक बायो इंडिकेटर्स के रूप में कार्य करते हैं। दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं?
देखिए बिल्कुल जैव संकेतक के रूप में कार्य करते हैं, ये पारिस्थितिक दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, दूसरा करेक्ट है। और ड्रैगन फ्लाई कीट वर्ग से संबंधित है, ये भी करेक्ट है, तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त सभी। तो देखिए ड्रैगन फ्लाई का अगर गण देखें मतलब ऑर्डर देखें तो ये ओडोनाटा ऑर्डर का है, गण का है, और वर्ग क्या है इसका, कीट वर्ग से संबंध रखता है। ये ये पारिस्थितिक दृष्टि से इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये जैव संकेतक मतलब बायो इंडिकेटर्स के रूप में कार्य करते हैं। सामान्यतः नर ड्रैगन फ्लाई के सिर, कोमा वक्ष, कोमा पेट और पैरों सहित शरीर के लगभग सभी हिस्सों में रक्त में लाल रंग का क्या पाया जाता है, कोलोरेटन, लाल रंग का कोलोरेटन पाया जाता है। जबकि मादा ड्रैगन फ्लाई गहरे भूरे रंग के वक्ष तथा पैरों के साथ हल्के पीले रंग की होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन पर। कोऑपरेटिव बैंक से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। सहकारी बैंक, सहकारी बैंक का आशय उन छोटे वित्त संस्थानों से है जो शहरी और गैर शहरी दोनों क्षेत्रों में छोटे व्यवसायों को ऋण देने की सुविधा प्रदान करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है, सहकारी बैंक उनके संगठन, उद्देश्यों, मूल्यों और शासन के आधार पर वाणिज्यिक बैंकों के समान होते हैं। देखिए समान नहीं होते, भिन्न होते हैं ये कॉमर्शियल बैंक से। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट हो जाएगा गलत और पहला हो जाएगा करेक्ट और इसका आंसर हो जाएगा वन ओनली। तो देखिए कथन दो सही नहीं है। सहकारी बैंक का आशय उन छोटे वित्त संस्थानों से है जो शहरी और गैर शहरी दोनों क्षेत्रों में छोटे व्यवसायों को ऋण की सुविधा प्रदान करते हैं। सहकारी बैंक आमतौर पर अपने सदस्यों को कई प्रकार की बैंकिंग और वित्तीय सेवाएं जैसे कि ऋण देना, पैसे जमा करना और बैंक खाता आदि प्रदान करते हैं। सहकारी बैंक उनके संगठन, उद्देश्य, मूल्यों और शासन के आधार पर कमर्शियल बैंकों से भिन्न होते हैं, अलग होते हैं, समान नहीं होते। सहकारी बैंक का स्वामित्व और नियंत्रण सदस्य द्वारा किया जाता है जो लोकतांत्रिक रूप से निदेशक मंडल का चुनाव करते हैं। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट पर। क्रिप्टो जैकिंग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। क्या होती है क्रिप्टो जैकिंग? देखिए क्रिप्टो जैकिंग एक प्रकार का साइबर हमला है जिनका प्रयोग हैकर्स क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग करने के लिए करते हैं। माइनिंग बुनियादी तौर पर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से किसी आभासी मुद्रा के लेन देन को सत्यापित किया जाता है। सत आभासी मुद्रा का तात्पर्य क्या है यहाँ पर? बिटकॉइन से, कैश से, मोनेरो से। तो बिल्कुल ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो हाल ही में साइबर सुरक्षा विशेषज्ञों ने क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग के रूप में क्रिप्टो जैकिंग नामक साइबर हमलों की पहचान की है। अब मुद्दा क्या है, मेन पॉइंट क्या है, बात करें क्रिप्टो जैकिंग की, तो क्रिप्टो जैकिंग एक प्रकार का साइबर हमला है जिसका प्रयोग हैकर्स क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग करने के लिए करते हैं। माइनिंग बुनियादी तौर पर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से किसी आभासी मुद्रा के लेन देन को सत्यापित किया जाता है। अब देखिए, बात करें क्रिप्टो करेंसी प्रणाली की, तो क्रिप्टो करेंसी एक प्रकार की डिजिटल मुद्रा है जिसमें लेन देन संबंधी सभी जानकारियों को कूटबद्ध यानी इनक्रिप्ट तरीके से विकेंद्रीकृत डेटाबेस में सुरक्षित रखा जाता है। बही खाते के आंकड़ों को स्थानिक रूप से वितरित किया जाता है और क्रिप्टो करेंसी के प्रत्येक लेन देन को ब्लॉक के रूप में कूटबद्ध किया जाता है। बिटकॉइंस हो गई, एथरियम हो गई, मोनेरो हो गई, कैश हो गई, ये आदि क्या हैं, ये आदि जो हैं आभासी मुद्रा हैं यानी क्रिप्टो करेंसी हैं। ये एक अनुमान के अनुसार दुनिया भर में सैंतालीस मिलियन से अधिक क्रिप्टो करेंसी उपयोगकर्ता हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। कभी कभी समाचारों में रहने वाली भारत नेट परियोजना के संदर्भ में विचार करना है। देखिए, भारत नेट परियोजना का उद्देश्य ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से भारतीय गांवों को उच्च गति ब्रॉडबैंड कनेक्शन से जोड़ना है और तमिलनाडु में इस परियोजना के माध्यम से राज्य के सभी सभी कितने बारह हज़ार पाँच सौ चौबीस ग्राम पंचायतों को जोड़ने की योजना थी। बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, इस परियोजना का तीसरा चरण जो है वो दोनों के दोनों कथन सत्य हैं और इस परियोजना का जो तीसरा चरण है वो वर्ष 2019 से 2023 तक पूरा होना है और इस चरण में अत्याधुनिक फ्यूचर प्रूफ नेटवर्क, जिलों एवं ब्लॉक्स के बीच फाइबर समेत अवरोध को समाप्त करने के लिए नेटवर्क को रिंग टोपोलॉजी के आधार पर स्थापित किया जाना है। भारत नेट परियोजना ऑप्टिकल फाइबर पर आधारित है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर दस पर, बात करें ऑप्टिकल फाइबर की, तो ऑप्टिकल फाइबर के संदर्भ में आपको विचार करना है। देखिए, ऑप्टिकल फाइबर मुख्यतः सिलिका से बनी पतली बेलनाकार नलिकाएं होती हैं जो प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करती हैं। ऑप्टिकल फाइबर में प्रकाश का उपयोग कर डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है। प्रकाश का उपयोग कर ऑप्टिकल फाइबर में जहां डेटा को रिसीव किया जाता है वहां एक ट्रांसमीटर लगा होता है। ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है ऑप्टिकल फाइबर वाला यूपीएससी सिविल सेवा के लिए भी और साथ ही स्टेट पीसीएस के लिए भी। तो इसमें दो करेक्ट हैं, एक इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट है कौन सा? क्योंकि ऑप्टिकल फाइबर कार्य करता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर, यानी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर, ना कि प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर।
कौन सा है इसमें? ये वाला पहला वाला गलत हो जाएगा। यहाँ तक तो सही होकर आया। ऑप्टिकल फाइबर मुख्यतः सिलिका से बनी पतली बेलनाकार नलिकाएँ होती हैं, इतना करेक्ट है, लेकिन यह प्रकाश के परावर्तन पर नहीं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर पूरा कट, पूरा कटेगा फ्री है। ऑप्टिकल फाइबर में प्रकाश का उपयोग करके डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है, दूसरा वाला करेक्ट है, करेक्ट है। तीसरा वाला ऑप्टिकल फाइबर में जहाँ डेटा को रिसीव किया जाता है उसको ट्रांसमीटर का लगा होता है वहाँ पर। तो दो और तीन करेक्ट है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए कथन एक असत्य है, ऑप्टिकल फाइबर मुख्यतः सिलिका की बनी पतली बेलनाकार नलिकाएं होती हैं जो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये टोटल है, टोटल टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर कार्य करती हैं। ये प्रश्न इतना, इतनी लाइन बहुत पूछी है एग्जाम में। ऑप्टिकल फाइबर में प्रकाश का उपयोग कर डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर में बिजली का संचार नहीं बल्कि प्रकाश का संचार होता है, अतः इनमें प्रकाश के रूप में जानकारी का प्रवाह होता है। ऑप्टिकल फाइबर में डेटा को रिसीव किया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर में जहां डेटा को रिसीव किया जाता है वहां एक ट्रांसमीटर लगा होता है। यह ट्रांसमीटर इलेक्ट्रॉनिक पल्स इंफॉर्मेशन को सुलझाता है और इसको प्रोसेस करके, इसको प्रोसेस करके लास्ट पल्स के रूप में ऑप्टिकल फाइबर लाइन में ट्रांसमिट कर देता है। तो याद रखिएगा, optical fibre total internal reflection प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ना कि प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर। बाकी करेक्ट है सारा का सारा। और केबल की तुलना में इसमें जो है, जो इंटरनेट की स्पीड होती है वो दस गुना तक अधिक होती है। कितने गुना तक? दस गुना तक अधिक। तो दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा एक से तीन बार कम से कम। धन्यवाद।